बहुत बहुत स्वागत है आप सभी कापके प्रेटूब चनल सुकलर स्टड़े परड़ में मैं सियों सुकला आप सभी दोस्तों का हारदिक स्वागत करता हूँ ये कहानी बहुत ही फेमस है आपके परिक्षा में इस कहानी का कथावस्तू या सारांस आपसे पूछा आ सकता है कथावस्तू या सारांस के अलामा इस कहानी से आपको बता दू कि इस कहानी का एक प्रकार से आपसे जो है कहानी कला के तत्तों के हिसाब से इसकी विसेस्ता या इसकी समिक्षा आप से पूछी आ सकती है तो समिक्षा कैसे लिखनी है हिंदी गद्ध में सामिल तीसरी कसम कहानी की जिसके लेखक फड़ी स्वरनाथ रेड़ू जी है आईए उसको समझने का प्रियास करते बिये थर्ड समेस्टर हिंदी साहित में आपके सामिल है या कहानी देखेंगे यहां पर फड़ी स्वरनाथ रेड़ू जी के अगर बात किजाए खास करके तो फड़ी स्वरनाथ रेड़ू जी की कहानी है या तीसरी कसम तीसरी कसम का जो दूसरा नाम है उसका नाम क्या है भई तीसरी कसम कहानी का दूसरा नाम है मारे के गुलफाम ठीके इसके उत्तर आपसे प्रस्ण क्या है कि फड़ी सुलनाथ रेलो की कहानी तीसरी कसम की समेक्षा कीजिए समिक्षा जो होती है वो कई प्रकार के तब तो क्यानी की लगबग छे तब तो होते हैं कहानी कला कि आपको पता होगा एक होता है कथानक या कथावस्तू एक होती है पात्रियूम चरिचित्रन ये एक होता है आपका संबाद योजना या कथोप कथन एक होता है देश काला और प्रवातावड एक होता है भादसाईली एक होता है उद्देश और सीर्सक तो ये छेत अत्तों जो होते हैं इनके आधार पर हम किसी कहानी की किसी उपन्यास की क्या करते हैं समीच्छा करते हैं और इसी आधार पर हम फड़ी सुरनाथ रेडू जो तीसरी कसम कहानी है जो कि ए हीरा मन और हीरा बाई आते हैं हीरा मन और हीरा बाई के गर बात की जाए हीरा मन ठीक है हीरा मन जो है ये बैल गाली चलाने वाला एक इवक है काला एकदम से है कुरूप है दिखने में अच्छा नहीं दिखता है ठीक है साधी हो चुकी थी लेकिन उसकी वीवी मर जाती है पहल है और एक समयाता है कि यह इंसे और खाव बाई जो है वह रमन की गाड़ी इसको लेकर के वहां तक जाता से रास्तते रास्ते में प्रेम हो जाता है यह म ஆ करता है मौलब अधार के आपको पता होगा तीन प्रकार की कस्मे तीनों समय के बारे मैं जब रास्ते में खास करके तीसरी कसम जो है वो हीरा बाई और हीरा मन जब जा रहे होते हैं तो चुकि उनके बीच में कूमल संबंध हो जाता है प्रेम हो जाने लगने लगता है फिर नोटंकी किनाय का जो हीरा बाई है वो एक पैसे वाले ने परकार से उसको खरीद लिया औ अब मैं जो है किसी इस तरी को या नोटंकी वाले को कभी अपनी गाड़ी में ने बिठा हूँगा ये तीसरी कसम उसकी है पहली कसम ये कहाता है कि अब चोर बजारी का माल जो है कभी नहीं ला देंगे अपनी गाड़ी पर दूसरा कहता है अब मैं बास नहीं ला दूँग उसकी छदरी फट गई थी तो इसके कारण से हीरा मन दूसरी कसम खाता है तीसरी कसम हीरा मन तब खाता है जब हीरा बाई को अपने उसमें बैठाता है तो एक परकार से यही सारी चीजे चलती रहती इसमें तो यही आपका कहानी का एक परकार से पूरा यही उसकी यात्रा का और वो एक परकार से नौटंकी करने की पूरी किर्याबिदी आपको दिखाई जाती है समझने का प्रियास करते है तो हिंदी के परसिद कहानी लेखक भड़ी सुरना थ्रेडू की आंचलिक कहानी तीसरी कसम उनकी परसिद धोर प्रमुक कहानी है इस कहानी पर फिल्म भी बन चुकी है कहानी के तत्तों के आधार पर अथवा कहानी कला के आधार पर किसी कहानी की आलोचना निम्रखित बंदों के मादिम से किया सकती है आलोचना समिक्चा कुछ भी आपसे पूचे आसानी से आप बता पाएंगे तो कहानी कला के जो छे तत्तों हैं उन्हीं के अधार पर हम थोड़ा सा समझने का प्रियास करेंगे जानने का प्रियास करेंगे देखें कहानी कला के तत्तों के हिसाब से अच्छे बिंदों का अधार पर तीसरी किसम कहानी की आलोचना है समिक्षा आपके समझ में प्रसुत करने जा रहा हूँ, आप लोग बड़े ध्यान से इसको देखने का प्रियास करेंगे, देखें, इससे पहले आपको बता दू कि मैंने धुरुबश्वामनी नाटक के बारे में आपको समझा दिया है, पूरा बिस्तार से बता दिया है, पूरा कथान का, इस कहानी का प्रमुक पात्र जो है, नायक अथवा आधार जो है, हीरा मन है, हीरा मन जो है, बैल गाड़ी वाला है, भोला भाला है, बिहारी का लड़का है, ठीक है, और पहले वाद नेपाल से तसकरी का सामान ढोकर के भारत में लाया करता था, क्या हुआ कि एक बार ए तो चोरी का माल ये बेच रहा था, अब जब चोरी का माल बेच रहा था, तो क्या हुआ भई, चोरी के माल बेचते समय क्या होता है, कि भई, वो लोग जो है, पुलिस का डर बना रहता है और लगाता है, तो किसी तरीके से अपनी जान बजा करके उस समय भाग लेता है, ठी अब दुबारा चोरी का माल ये तसकरी कभी नहीं करेंगे ठीक है तो इसने पहली कसम तब खाई थी कि वह कभी तसकरी का माल नहीं ढोएगा इसके बाद में क्या होता है वह सकीन के जानवरों को ड्धोने रगता है और हीरामन ने दूसरी कसम अपनी गाड़ी में बांस ना ढ होने की खाई थी एक दिन वा क्या कर रहा था कि अपनी गाड़ी में बांस लाद करके ले जा रहा था बांसों का कुछ हिस्सा जो है चुकि पीछे निकला रहता है आगे और पीछे भी निकला रहता है तो हीरामन की जो बैल गाड़ी है वो एक बग्गी से टकरा जाती है और बग्गी की छतरी जो होती है वो खासकरे तूट जाती है और जब बग्गी की छतरी तूट जाती है तो क्या होता है बग्गी की छतरी जो है जब तूट जाती है तो बग्गी की छतरी तूट जाने से पर क्या होता है बग्गी हांकने वाले ने हीरामन को कोड़े से परकार से मारा और उस समय हीरा मन ने दूसरी कसम खाली कि भई अब कभी हम अपनी गाली पर बांस नहीं ला देंगे या बांस नहीं ढोएंगे ठीक है उसके बाद में क्या होती है इसके एक घटना है फारविस गंज की नोटंकी में नाचने वाली एक हीरा बाई आती है तीन के आधार पर इस कहानी का तीसरी कसम नाम पढ़ा चुकि तीसरी कसम इस कहानी का में उद्देश है हीरा बाई और हीरा मन के बीच का थोड़ा सा प्रेम दिखाने का प्रियास ताल मेल या बाद चीट जो एक प्रकार से हीरा मन की गाली में बैठी हुई है हीरा बाई और उस घंट्यारिन का गीत भी गाने वाला है तो वɣःा मन के साथ बाचीत भी करते खुल करके उसमें कोई दो राय नहीं है तो हिरा बाई उसकी गाड़ी में सवार होती है और एक आपरिचित सम्बंद उसके साथ जूर गया होता है इस बार उसने तीसरी कसम खाई कि भाणे है भा जाग दिखाई पड़ती है इसमें फारविस गंज में मेला लगता है चुकि हर सवर्स और हीरामन कई बार फारविस गंज आया हुआ है परन्तु हीराबाई के करण से फारविस गंज तो हीरामन का घरदुआर है राह चलते हुए हीरामन ने किसी दूसरे गाड़ीवान को गल मलकी वो कह उठती है यह बात कहती है कि छतरपुर पचीरा कहां है जिस पर हस्ते हस्ते हीरामन के पेट में परकार से बल पड़ गए यानि बहुत हसा वो हीरामन के तक्छिया के पास पहुचने पर परदे वाली गाड़ी को देख करके बच्चे तालिया वजा करके गाउठ थे लाली लाली डुलिया में लाली दुलहनिया यह गाना भी बीच-बीच में परकार से गाना भी जो है आतेका परकार से गवई गाना होता है वो अभी आने का मलब की आता है और इसको लाने का प्रियास कथानक में होता है जिसके कान से कथानक में और जदा एक परकार से बंधने का प्रियास होता है कोई मिला करके ज्यादा एक प्रकार से लंबी कहानी नहीं है ज्यादा लंबा कथानक भी नहीं है बस कथानक ही है कि ताल मेल अच्छे तरीके से बैठा रहता कथानक में ठीक है बीच में थोड़ा सा हिचाव भी लेती कहानी लेकिन फिर भी योग यह हीरामन भी सपनों में द करती है ठीक है कई बार और इस बार तगचिया गाउं की ही नहीं किसी दूसरे गाउं की स्मृति भी उसके नस-नस में समा रही है कजरी नदी के साथ-साथ उसकी सडक जा रही है परमान नदी का तो महुआ घटियारिन की लोग कथा सम्मंधी है हीरा बाई कथा सुनने की दूसरे रास्ते से आता है ननकपुर के रास्ते से आता है और कहानी के अंत में हीरा बाई जब हीरा मन से बिदा लेती है तेब हीरा मन को बहुत दुख होता है क्योंकि वहाँ उससे अतिधिक प्रेम करने लगता है और सिरी फड़ी सोनाथ रेडू जी ने तीसरी कसम उर्फ म बाहुसाली है रोचक बन पड़ी है लेकर ने कहानी में ऐसे बिसे का चैन किया जो सहजी पाठक को बाधने में समर्थ है और इस प्रकार से कहानी का जो ये आपका तत्तो है ये भी बड़ा एक प्रकार से अच्छा दिखाई पड़ता ये बात आप ध्यान लखेंगे ठीक है हमारे के गुलफाब में कहानी से कई सारे उदहड़ है वो मलक की तमाम प्रकार के चीजे होती है अब ही समझने का प्रयास हम करते हैं दूसरी बात पात्र योजना देखेंगे क्या पात्र कौन कौन है चरिचत्रन क्या है या कहना या समझना नितांत एक आंगी बात होगी यहां अनुचित है कि आनचली कथा सार जो होता है सदा करामीर कथा अथवा चरित्रों के परतिपचपाती होता है उसका मस्तिक्स ग्राम के पूरभागरा से भरा हुआ रहता है स्री फडशलनाथ रेडू के चरित्रों के सामान परबेक्षण से हम इस परड़ाब पर पहु बताने का प्रियास करता है लेकिन फड़ी सुआना थ्रेलु जी एक प्रकार से जो आस्तबिक चीजे हैं उस धरातल पर कहानी लिखने का प्रियास करते हैं उनकी आलोच कहानी तीसरी कसम मुर्फ मारे गुल्फाम में चर्चित्रण प्रमुख हो उठा है परन्तु यह प्रभाव एक सा हो जाता है इसके अलावा इस प्रभाव वेक की को प्रस्तुत करने का सरे चर्ट को ही जाता है च्व फ्रकार से इतना ताल मेल आपको इसमें दिखाई पड़ेगा इस कहानी में इसकोई दो रहे ना ओर झाहिए से जो भी पात्र आया भी जो भी चरित्र और आये हीरा बाई और हीरा मन के अलावा वो के उल पूरक पात्रों के रूप में आते हैं कोई और मुखी पात्र के रूप में भी नहीं आते हैं ठीक है चुकि इन ही पर कहानी पूरा हीरा मन और हीरा बाई पर टिकी हुई है तीसरी भावी को डरता बहुत है हीरामन ये बात भी ध्याने के कहानी में आजब आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा परिसोदनात रेणु जी ने हीरामन और हीराबाई का चरिचित्रण अतियंत सहजता और स्वाभविक्ता से किया है जो सहजी पाठक को बादने में समर्थ है वो अस्तुता तीसरी कसम और हमारे के गुल्फाम कहानी के दो पातर किंचित मातर भी आरोपित परतीत नहीं होते हैं और यही बात कहानी के यानि पात्रों की बिसे में भी कहिया सकती है तो कोई मिला करके कहानी के अगर पात्र के हिसाब से देखा जाए पात्र परिचे के हिसाब से ठीक है तर चत्र के हिसाब से तो कहानी उसमें भी खरी उतरती है कथो कथन में तो खरी ही उतरती है ठीक है कोई नीरस्ता नहीं है कोई जटिलता नहीं कहानी में सरल सब्दों का प्रियोग है और एक परकार से आंचलिकता का जो है ज़लक दिखाई पड़ती है आपको तो कोई कहानी में ज़्यादा जो है टीम जीम का प्रियोग आप नहीं देख सकते हैं कि दम से कहानी करा के तब तो किसा इसलिए स्वभाविक हो जाता है कि उनकी कहानियों में अंचल विसेश की भासा का प्रियोग एक प्रकार संबादों के अंतरगत किया जाएगा, जिससे वे उस ग्राम्यांचल में रहने वारे लोगों के जीवन को सही तरीके से दिखाया जा सके और निशेत तरपर यही करने का प्रियास भी किया है उन्होंने, ठीक है, देखेंगे यहाँ पर, तो यह आप कहानी यह पढ़ेंगे तो उसमें तीसरी किसम और हमारे के गुलफाम जो कहानी है, उससे एक उधार मैं आपको दिखाने का प्रियास करता हूँ, देखें यहाँ पर, क्यों मीता, तुम्हारी अपनी बोली में कोई गीत नहीं है क्या, यह मीता जो है किसको कहती है, हीरा बाई, हीरा मन को मीता कहके बुलाती है, क्यों मीता, तुम्हारी अपनी बोली में कोई गीत नहीं है, क्या, प्रशन करती है, कि अपनी बोली में कोई गीत बताओ, अब य यहाँ पर कौन कह रहा है इसको यह लेखक प्रकार से लेखक की एक पटुता है यहाँ लेखक अपनी जो है वाग पटुता का प्रियोग करता है अपनी रचनात्मक्ता का प्रियोग करता है अपनी कोसल का प्रियोग करता है अपनी भासा का एक प्रकार से प्रकार से वो जो है सुधिन्दी में भी लिखने का प्रियास करता है खड़ी बोली में भी और इधर वहाँ गवई भासा का भी प्रियोग करता है बिहारी का प्रियोग भी करने लगता है गाउं की बोली आप समझेगा ये प्रस्ण करता है हीरा मन हीरा बाई से ठीक है तो वो कहती हूं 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 से गीदगा सकता है कोई हरी पूर होकर नहीं जाएंगे तब तो दूसरा रास्ता कार देता है ये और एक परकार से फिर गीदगाता है तो एक परकार से जो भासा है उसका प्रियोग भी आप देखते हैं पात्र अनकूल भासा का प्रियोग किया गया है पात्र अनकूल भासा क प्रियोग पात्र के अनुरूप भासा का प्रियोग पात्र अनुकूल भासा का प्रियोग जब भी किसी कहानी उपन्यास ये नाटकों में आपको होता है तो वह एक प्रकार से उचित होता है तरक संगत होता है ठीक है तो भासा एकदम से ठीक है और इसकी इनकी प्रकार से दे कहानी में बिहार की गराम अंचल के वातावण का अतियंत सोचमता से चित्रण किया है और रेणु जी ने फरविस्ट गंज चंपानगर और खरहिया गराम अंचलों का चित्रांकर भी इस कहानी के माध्धम से किया है यानि कि देशकाल और वातावण के भी अच्छे नमूने या अच्छे नजारे यहां पर देख सकते हैं इस कहारी में आप पाचबा आपका जो तत्तो है वो है भासा और सहली कहानी बिधा के चेत्र में भड़ी सोदनात रेणु एक मैत पूर्ण और उलेखनी कथाकार है इसलिए माने जाते हैं यह ऐसे उलेखनी और प्रमु कथाक क्योंकि उन्होंने परमपरागत रूड भासा में अपनी कहानियों की रचना ना करके अंचल विसेस में प्रिक्त होने वाली भासा का प्रियों क्यानी जिस अंचल के बारे में जिस गाओं के बारे में जिस छेत्र के बारे में कहानी लिख रहे है वो तो उस विसेस कहानी के पात रहे हों जिस एदिया से बिलांग करते हैं उसके हिसाब से भासा का प्रियोग करते हैं ये सबसे बड़ी बात है और यही कारण है कि उनकी कहानियों की भासा जन जीवन को तो सुचमता से रुपायत करती है इसके तरिक्त उनकी भासा या थार्थ के धरातर पर भी तो आवचप है और यही होने के साथ साथ प्रभावसाली भी दिखाई पड़ती है शार्तक 2016로 लेल ऑसा साहली त्वरियों करते हैं अगला पर्सुन है लब अगला पॉंट आप और नाम करण या उत्देशiblicing तो पड़ी लोक्तातर त्रेट ने तिसरी कसम उर्फ हमाने होता दूसरा तो तीसरी कसम एक नाम है दूसरा नाम है मारे के गुल्फार्म तो इस कहानी का नामकर्ड उसके कथाना के अधार पर किया गया है और कहानी के नायक हीरामन और एक भावुक हीरामन संबेदन सील ब्यक्ति है उसे या ग्यात भी नहीं होता कि वा किन छड़ों में हीरा बाई के परती इतना अधिक अनुरक्त हो गया था कहानी के अंत में जब हीरा बाई उससे बिदा लेती है तब उसके लिए या दुख सहन करना कठिन हो जाता है इसलिए वाह तीसरी कसम छो है इस बात की लेता है कि वाह अपनी गाली में किसी नोटंकी बाई को अब कभी नहीं बैठाएगा नोटंकी वाली को कभी नहीं बैठाएगा नोटंकी की देखने में अच्छा भी नहीं है हीरा बाई जो है सुन्दरी है अच्छी दिखती है तो उससे उसको प्रेम दिखाने का प्रियास किया है यानि कि छोटे तपका का जो लोग है या गाउं का लोग है वो सहरों की लड़कियों से प्रेम कर सकता है इसको भी यहां पर आप देख सकते हैं तो यह कहानी प्रकार से कहीं न कहीं पे बहुत प्रकार के पहलों को देखाने का प्रियास करती है ठीक है यहां पर अनलोम प्रतिलोम विवा भी आप मलब की विवात हो नहीं लेकिन प्रेम की प्रकार से भावना ऐसा नहीं कि कोई वेक्ति कुरूप है उसका अगर मन एक प्रकार से अच्छा है तो कुरूपता से कोई मैटर नहीं करता है यहाँ पर यह भी आप यहाँ पर इससे सीख ले सकते हैं ठीक है तो कहानी कारने आप यहां पर देखेंगे कहानी कारने प्रणई की अतिन्त सूच में भावनाओं को आलोची कहानी में जो है अभिव्यक्त करने का प्रियास क्या आलोची कहानी में जो होता है जो आलोचना के रिए प्रस्तुत कहानी यानिकि जो तीसरी कसम कहानी उसी की बात के दबे छुटे बदलते स्वर्मुकृत करने वाली कहानियों की अंतरकत रखा है तो इस प्रकार से ये बात आप ध्यान रखेंगे निसकरसता अगर कहा जाए तो निसकरसता हम कहा सकते हैं कि तीसरी किसम कहानी या मारे के गुलफाम कहानी भडी सुरनात रेड़ो की अतियंत महतपूर अतियंत उलेखनी है अतियंत प्रसिद चर्चित और प्रभावसाली कहानी है जिसे कला के दिष्टी से भी सफल और ससक्त कहानी कही जा सकती है इसमें कोई दोरा है ने तो इस प्रकार से या कहानी ना केवल कहानी कला के तब्तों के हिसाब से बलकि हर एक माइने मे कहानी बहुत ही सही उतरती है बहुत ही खरी उतरती है ठीक है ये बात आप ध्यान ने किए थोड़ा सा किलियर समझते थोड़ा सा एक प्रकार से तो तमाम प्रकार चीजों को आपने समझ लिया तो कहानी कला के जो तत्तो है यह मैंने आपको बता दी और यही आप से प्रस्णाप्त के एक्जामें पूछा यागा तो आप आसानी से कर पाएंगे ठीक है पूरा कथानक आपके समझ में आ गया तो इस प्रकार से यह आपका सारी चीज़े मैंने आपको समझा दी और आपको बता दू कि हिंदी का यह लिक्त की बात नहीं है चले फिर मिलती हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंजे भारत अब सभी का बहुत धनीबाद हमारे से जुड़ने के लिए इसी परकार से प्यारा मेंसा बने रखे गुड़नाइट आला फ्यूव सभी लोग गुड़नाइट बहुत दनीबाद भी